आज का हमारा चेप्टर है चेप्टर नमबर 16 हवा में फैलता जहर यह हमारे पर्यावरन से रिलेटिड है आज इसमें बताते हैं लेखक आज मनुश्य अपने व्यग्यानिक तक्नीकी एवं और धोगिक विकास से बहुत खुश है इसी खुशी में वह प्रकर्तिक संसादनों का अंधादुन दोहन कर अपने विनाश की लीला लच्र क्या है कि अपना अपनी तरक की देख रहा है कि घर बड़े-बड़े बन गए विशाल और जो है फरनीचर हो गया और यह सब चीजे वो क्या से कर रहा है जंगलों को काट रहा है इन सब अपनी सुईधाओं के लिए अब इस पार्ट में हम क्या करते हैं वाई प्रदूशन की बात करते हैं तो इसका एक नमोना हमें 80 के दशक में अर्था 1980 में देखने को मिला था भारत की एक ऐसी घटना जिसको सोचकर आज भी हमारा देल जो है वो बैठ जाता है क्या हुई थी तीन दिसम्मर 1984 को भोपाल म गैस तरा सदी को भुलाया नहीं जा सकता महाँ पर क्या हुआ था यूनियन कारबाइट जो गैस थी वो रिस गई थी और उसने जो है उसमें बहुत से हमारे लाखों लोग चार अजार लोग तो मारे गए थे और बहुत से लोग ऐसी बिमारियों से पीडित हो गए थे कि या तो वो अंदे हो गए थे या अपंग हो गए थे और वो जीवन भर उस बिमारी को जेलते रहे तो हमें इस से रहे के जो है प्लांट लगाने से पहले उनकी सुरक्षा के पाई भी हमें अपने सोच से रहने कर चलना चाहिए परन्तु कभी गटना की पुन्रा वरती से मूह नहीं जो ऐसा नहीं है कि वो दुबारा से घटना नहीं हो सकती वैसे भी अध्योगी करण के करण विशाला दुवार इस रिसकर वायू मंडल को की वायू को प्रदूशि पाई के बिना महिनों जी सकता है पानी के बिना कुछ दिन गुजार जाता है लेकिन सांस लिए बिना वह चन मिंटों में ही मृत्यू को प्राप्त हो जाता है मनुश्यों ग्यानिकों ने अनुमान लगाया कि एक जो है व्यस्त अर्थाथ 20-22 साल का विक्ती जो है वो देड़ किलोग्राम खाना खाता है और पानी ढाई लिटर के करीपीता है लेकिन अगर सांस की बात की जाए तो वह एक दिन में 15 किलोग्राम वायू का आदान प्रदान करता है तो इतनी अधिक वायू शरीर में प्रवेश करने के साथ ही वह यह भी निशित कर देती है कि प हमारे सारा जीवन चक्र जो है वायू से ही चलता है हवा से ही हम हमारे शरीर में खून बनता है साफ होता है और हमारे शरीर की गतिविध्या होते हैं शहरी और ग्रामीर शेत्रों में लगे उद्योग हमारी उन्नतिकर प्रतिक हैं लेकिन उन में से अधिकांश उद्योगों की चीमनियों से क्या है विशाल अदुमा निकलता है वो कहां जाता है वायू मंडल में फैरल कर हमारे वायू मंडल को हमारी वायू को प्रदूशित कर देता है और उसके जो प्रदूशक्ततों है वो फेम फ्रो में जाकर एकठे होकर हमें हानी पहुंचाते हैं वायू के प्र रेल माल गाड़ियां और हमारे दो पईया वाहन बस जीप मोटरसाइक के लिए सारी चीजे जो है क्या है वायू प्रदूशन को बढ़ावा देती है अगले वेस पर चलिएगा वायू प्रदूशन ने धरती पर जीवन को खत्रे में डाल दिया है इसके कारण पक्षियों की अनेक प्रजातियां वेलूप्त हो गई हैं कुछ पक्षी ऐसे हैं जो कि बिल्कुल खतम हो गए हैं और कुछ विलपती के कगार पर हैं माना की वायू प्रदूशन का मूले चुकाए बिना अधुनिक जीवन शैली की सुक्सुविधाएं जुटा पाना संभव नहीं है पर अधुनिक वेवार में इको फेंडली चीजों का प्रियोग चाहिए जैसे प्लास्टिक वगएरा का प्रियोग नहीं करना चाहिए कचल वगएरा को नहीं जलाना चाहिए और दूसरा जो है अधूरा दहन बताया गया है इंदन की मातरा घटा कर इंदन और हवा में के सही अनुपात से दहन को बढ़ाया जाए दो किसी चीज को जलाते हैं तो क्या करते हैं बहुत सारा डहिर जो है इंदन का जलाने वाली चीज का लगा देते हैं तो उसमें हवा पा carbon dioxide gas से भी विशयली होती है तो इसमें हमें क्या करना चाहिए कि हमें एक सीमित मात्रा में धेर में ऐसे धेर लगाना चाहिए जिसमें हवा भी आसपास होती रही हो और आग जल सके उससे धुआ कम निकले व्यज्यानिक योदि आधुनिक जीवण शयली के लिए वायू प्रदूशन फैलाने वाले यंत्र पनाए हैं तो वायू प्रदूशन को नियंत्रत करने वाले उपकरन भी बनाए हैं उन्होंने उद्योगों की प्रदुशन को रोकने के लिए पताया है S-Besters Scrubber Filter आदी का प्रियोग अनिवारे रूप से किया जाना चाहिए ताप बिजली गरों तथा उड़ने वाली राख उत्पन करने वाले उद्योगों को अपने संयंत्रों से ही electrostatic precipitator लगा लेने चाहिए और इन उपकरणों को लगा कर ये ने की निश्चिन तो जाने लेकिन इनकी समय समय पर जाच और इनकी सफाई भी करते रहना चाहिए और द्रोगिक परिसर यानि कि जहां पर द्रोगदंदे हो रहे हैं उनके आसपास और सड़कों के किनारे क्या अधिक से अधिक पेड़ लगाने चाहिए जिससे पेड़ों से क्या है वो पेड़ कार्बन डाई अकसाइड को अपने अपमें अफ्शोशित कर लेते हैं सोक लेते हैं और क्या देते हैं प्राण वायू यानिके ऑक्सीजन हमें प्रदान करते हैं जिससे ज्यादा पेड़ लगाने से क्या है हमारे कार्बन डाई गै उमारियों के प्रकोप से भी हम बच सकते हैं तो वायू प्रदूशन एक ऐसी गंभीर समस्या है जदी इस पर आज ही विचार नहीं किया जाएगा मानव जाती नहीं जागेगी सरफ तो उसे अपने विनाश को रोकने में के अवसर नहीं मिलेगा इसलिए में समय रहते ही संब जाटर था हवा में फैलता जहर बुक वर्क हम इसका कल करेंगे ओके स्टुडेंट्स कि अज़िए कि अज़िए कि अज़िए